नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। दोस्तों, आज बात करती हूँ पौष महीने की, जिसे कि आम बोलचाल भाषा में, भोजपुरी भाषा में पूस महीना भी कहते हैं। यह प्रारंभ हो रहा है 9 दिसंबर से। पौष माह की विशेषता है कि यह माह पूरी तरह से सूर्य देव को समर्पित है। सूर्य भगवान की विशेष रूप से आराधना, पूजा अर्चना, उनको जल देना आदि कार्यों से विशेष फल की प्राप्ति होती है। जिस प्रकार से सावन का महीना शिव जी को समर्पित है, अगहन का महीना श्री कृष्ण भगवान जी को समर्पित है, तो उसी प्रकार से पौष का महीना सूर्यदेव को समर्पित है। वैसे तो जीवन में प्रत्येक दिन, प्रतिदिन हमें सूर्यदेव की आराधना अवश्य करनी चाहिए, लेकिन पौष माह में विशेष रूप से उनकी आराधना करने से हमें बहुत ही अधिक लाभ प्राप्त होता है। सरकारी नौकरी के योग बनते हैं, हमें मान सम्मान मिलता है, संतान की में बाधा हो तो वह भी बाधा दूर होती है। हमें हर तरह से हर क्षेत्र में सफलता सूर्यदेव के आशीर्वाद से मिलती है। तो इस महीने में आप विशेष रूप से सूर्यदेव को जल दें और उनकी पूजा अर्चना करें। दोस्तों, चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो आपको उपयोगी लगता है तो इसे लाइक और शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में ओम सूर्याय नमः या नमः शिवाय जरूर लिखें। आइए बात करते हैं पौष महीने की विशेषताओं की। दोस्तों, प्रतिदिन सूर्यदेव को जल देना हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होता है, परंतु पौष माह विशेष रूप से सूर्यदेव को समर्पित होने के कारण इस महीने में यदि हम सूर्यदेव की उपासना करते हैं, आराधना करते हैं, तो हमें विशेष फल की प्राप्ति होती है। आप पूरे महीने में यह नियम बना लें कि ब्रह्म मुहूर्त में अवश्य ही उठ जाएं। सबसे पहला नियम पौष महीने का सबसे पहला नियम। वैसे तो ठंड बढ़ जाती है, लेकिन फिर भी आप प्रयास करेंगे तो ये हो जाएगा। तो ये नियम बना लें कि आप ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, सूर्य के उदय होने से पहले अपने दैनिक कार्यों से निवृत्त हो जाएं, स्नान आदि कर लें। उसके बाद तांबे के लोटे में जल, अक्षत, लाल पुष्प मिल जाए तो और अच्छी बात है, लाल चंदन, गुड़ आदि डालकर यह ध्यान रहे कि नीले पुष्प आप सूर्यदेव को अर्घ के जो जल है उसमें नीले पुष्प मत डालें। लाल पुष्प मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो आप बाकी सामग्री डालकर सूर्यदेव को जल दें। उसके बाद रविवार की जब बात आती है तो आप यदि चाहें, आपकी इच्छा हो तो आप रविवार का व्रत भी रख सकते हैं। यह व्रत भी बहुत शुभ फलदायी होता है और सूर्यदेव की विशेष कृपा, विशेष आशीर्वाद उनका हमें प्राप्त होता है। तो रविवार के दिन आप व्रत रख सकते हैं, नहीं रख सकते हैं तो रविवार के दिन विशेष कर से आप लाल वस्त्र जरूर धारण कर लें और तांबे के पात्र में, जैसा कि मैंने बताया, सभी सामग्री को डालकर सूर्यदेव को जल दें।
सूर्यदेव को जल देते समय मंत्र की यदि मैं बात करूं तो मंत्र में आप ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम दिवाकराय नमः, ये सभी सूर्यदेव के मंत्र हैं। खास करके गायत्री मंत्र का जप करते हुए जल देने में विशेष हमें फल की प्राप्ति होती है। तो आप गायत्री मंत्र का वैसे भी निरंतर पूजा के समय भी जप कर सकते हैं और सूर्यदेव को जल देते समय भी गायत्री मंत्र का जप आप कर सकते हैं। और भी विशेष फल की प्राप्ति के लिए यदि आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, संतान की किसी प्रकार की संतान होने में बाधा है आपको, आपको नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा है, मान सम्मान की कमी है आपके जीवन में, तो आप आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ प्रातःकाल जब सूर्योदय होता है तो सूर्य को जल देने के बाद आप पूजा स्थल पर बैठकर आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। यदि पाठ नहीं कर सकते हैं तो आप श्रवण भी कर सकते हैं, आप मोबाइल में या कहीं भी लगाकर उसे श्रवण भी कर सकते हैं। पौष का महीना जितने भी मतलब सूर्य देव जी से संबंधित जो भी उपासना है, आराधना है, यह करने से हमें विशेष फल की प्राप्ति होती है। अब बात आती है रविवार की, तो अक्सर ऐसा होता है दोस्तों कि रविवार जैसा कि छुट्टी का दिन होता है, तो छुट्टी के दिन अक्सर रविवार को देर से लोग उठते हैं, थोड़ा देर हो जाता है कि चलो आज छुट्टी है तो थोड़ा लेट से उठेंगे। लेकिन प्रयास करें कि पौष महीने में जब तक ये पूरा महीना चल रहा है आप रविवार को भी ब्रह्म मुहूर्त में अवश्य ही उठ जाएं। और जैसा कि मैंने बताया पूजा पाठ आप सूर्यदेव भगवान, क्योंकि सूर्यदेव जी की जो पूजा अर्चना है, उनको जल देने का जो विधान है दोस्तों, वो प्रातः काल ही करना विशेष फलदायी होता है। अब आप ये चाहें कि आप 10 बजे 11 बजे जाकर जल दे रहे हैं तो उससे आपको कोई विशेष फल की प्राप्ति नहीं होने वाली है। तो कहने का अर्थ है कि सभी कार्य को करने का एक विशेष समय होता है, तो उसी प्रकार से सूर्यदेव को जल देने का जो प्रातः काल का समय होता है, जब सूर्यदेव उगते हैं तो वह समय जो लालिमा लिए हुए होते हैं, तो उस समय का जो टाइम होता है वो सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होता है। और सूर्यदेव को उस समय हम अपनी आंखों से, नेत्रों से निहारते हैं, उन्हें प्रणाम करते हैं, तो हमें उनका विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। आप सूर्य देव से निमित्त आप दान भी कर सकते हैं, जैसे कि गेहूं है, गुड़ है, ये सूर्यदेव जी को ये समर्पित होते हैं, ये अनाज आप दान कर सकते हैं। तांबे का कोई पात्र भी आप दान कर सकते हैं। तो इस तरह से सूर्यदेव को प्रसन्न करने के ये उपाय हैं। तो ये पौष महीना दोस्तों बहुत ही विशेष फल को देने वाला है। आप हर तरह से अपने जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सफलता आप प्राप्त कर सकते हैं यदि आप नियमित रूप से पूरे माह, जैसे कि सावन माह में हम शिव जी की विशेष रूप से आराधना करते हैं, पूजा अर्चना, उनकी कृपा को पाना चाहते हैं, उसी तरह से पौष माह में आप पूरे महीने यदि सूर्य देव को पूरी तरह से समर्पित होकर उनकी पूजा अर्चना आराधना करते हैं तो ये समझ लीजिए कि कुंडली में आपके सूर्य यदि कमजोर हैं तो वह भी मजबूत स्थिति में होंगे। धीरे धीरे आपकी कुंडली में सूर्य की स्थिति भी मजबूत होगी और साथ ही साथ आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में आपको सफलता निश्चित ही हासिल होगी। तो ये वीडियो था पूरी तरह से पौष माह और सूर्य देव जी की पूजा पे समर्पित था। दोस्तों, जानकारी आपको उपयोगी लगी होगी तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा।
कमेंट बॉक्स में ओम सूर्याय नमः नमः शिवाय अवश्य ही लिखिएगा। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमः शिवाय।